फ्रेंड्स, जब मैंने इंडोर प्लांट्स पर वीडियो अपलोड किया था, उस समय कई लोगों ने मुझसे बोला था, कई व्यूअर्स ने मुझसे बोला था कि आप जब भी प्लांट्स दिखाती हैं तो उसके Rates ज़रूर हमें बता दिया कीजिए, ताकि हम ये समझ सकें कि पौधे जो हैं वो हमको किस रेट में मिले। तो फ्रेंड्स, कई बार मुझे जो है कुछ पौधे बहुत सस्ते मिल जाते हैं और कुछ पौधे थोड़े से महंगे आते हैं, तो वो डिपेंड करता है सिटी वाइज, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा, मेंटेनेंस का खर्चा, फिर कितनी क्वांटिटी में हमारा सेलर परचेज़ करके लेकर आता, वो सिटी वाइज वेरी कर जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप देख रहे हैं ABC of organic gardening. मैं पिछले कुछ दिन पहले, दो से तीन दिन पहले, अभी तो चार दिन से लॉकडाउन हमारे यहाँ चल रहा है, मैं फ्राइडे या सैटरडे थर्सडे को मैं गई थी, वेडनेसडे थर्सडे को मैं गई थी आ, अपने कुछ आ, कहना चाहिए जनरल शॉपिंग करने। तो वहाँ मुझे ठीकरे लेने जाना था, जो हम आमतौर पर गमलों में नीचे लगाते हैं। मेरी एक नर्सरी वाली से थोड़ा सा परिचय है, मैं उनको बता देती हूँ कि मुझे गमलों के नीचे ठीकरे चाहिए। वो जो भी उनके पास में टूटे हुए गमले लेते हैं तो वो मेरे लिए बचा कर रहते हैं, तो वो मुझे बचा कर दे देते हैं फिर। तो मैं इस दौरान गई थी, तो सबसे पहले मैं आपको इस एंथूरियम के Rates बता दूँ। ये तो फ्रेंड्स, इसके जो Rates हैं ये टू हंड्रेड रुपीज़ में मुझे मिला था, और जब मैंने ऑनलाइन इसके Rates देखे थे थोड़े से कॉस्टली थे, पर मुझे ये सस्ता मिल गया था। और मैं कुछ प्लांट्स लेकर आई हूँ, मैं उनसे भी आपको रूबरू करा दूँ। कुछ मुझे अच्छे मिल गए और कुछ बहुत अच्छे मिल गए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये देखिए कुछ प्लांट्स मुझे मिले हैं। आमतौर पर ऐसे प्लांट्स हमारे यहाँ नर्सरी में अभी लॉकडाउन के वजह से नहीं मिल पा रहे हैं, क्योंकि जो भी प्लांट सेलर्स हैं वो परमानेंट नहीं है हमारे यहाँ। वो बाहर से आते हैं, कुछ दिनों के लिए अपनी शॉप लगाते हैं, फिर उसके बाद में वो वापस चले जाते हैं। तो मैं आपके आपको प्लांट्स के नेम विद Rates बता देती हूँ। कुछ महंगे हैं लेकिन कुछ सस्ते हैं और कुछ नए भी हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है कैलाथिया, और ये रेटल स्नेक बोलते हैं इसको, और ये मैं लेकर आई हूँ, ये हंड्रेड रुपीज़ का मुझे मिला है। साथ में ये है पीकॉक कैलाथिया, ये भी मुझे हंड्रेड रुपीज़ का मिला है। इसकी लीव में उन्होंने धूप में रखी हुई थी, तो आप देख रहे हैं ये थोड़े से सन बर्न के निशान हैं, इनकी लीव थोड़ी सी क्रिस्पी हो गई, बीच बीच में होल हो गई हैं। एक मुझे ये मिला है लाल चंदन का पौधा, ये देखिए लाल, इस, इन्होंने इस पर ये देखिए एंटी फंगल, क्योंकि बारिश में काफ़, काफ़ी फंगस होती है और पौधे उससे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, सड़ जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, इसलिए ये है। और ये मुझे एटी रुपीज़ का मिला है। अच्छा, एक चीज़ इसमें और देखने लायक है कि ये जो सॉइल है, कई बार ये सॉइल हमें बता देती है कि पौधे को किस तरीके की मिट्टी चाहिए। कई जो पौधे जो हैं वो एकदम हार्ड, एकदम क्ले सॉइल में लगे होते हैं, जिससे इसमें आप देख रहे होंगे, ये देखिए बहुत ही टाइट है ये, थोड़ी सी कुछ काली मिट्टी और रेतीली मिट्टी मिक्स है इस तरीके की, ये लड्डू बन जाती है देखिए ऐसे। और यही जो दूसरा कैलाथिया है, ये जो वाला कैलाथिया है, ये टोटली सॉइल में लगा हुआ, लोम सॉइल जिसको हम बोलते हैं, ये उसमें आपको दिख भी रहा होगा। तो ये जब आप कभी सॉइल लेकर आते हैं तो पहले आप और साथ में फ्रेंड्स ये ये जो नया आप देख रहे हैं, ये फुरुश आया है, जिसे क्रेप मैरिटल भी बोलते हैं, इंडिया स्प्राइट भी बोलते हैं, आइसक्रीम फ्लावर भी बोलते हैं इसको। और ये इसमें खासियत ये है कि ये ब्राइट ऑरेंज कलर का है। मैं इसमें फ्लावर्स तो नहीं थे जब मैं लेकर आई, लेकिन इसकी जो लीव्स थी ये एकदम ब्लैक थी। अभी मैंने लाकर मैं कोशिश करती हूँ कि ये पहले हमारे यहाँ के एनवायरनमेंट से एक्लेमेटाइज हो जाए, उसके बाद में फिर मैं रिपोर्ट करूँ। बहुत हड़बड़ी नहीं करती, तो हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन हमारे यहाँ जब भी मैं कभी प्लांट्स लेकर आती हूँ तो ऐसे रखे रहते हैं। तो ये है इसकी लीव्स जो हैं अभी अंदर देखिए जो न्यू आई है ना, ये ग्रीन आई है, लेकिन जो ओल्ड है जितनी भी ये ब्लैक है, जब मैं इसको लेकर आई थी तो ये ब्लैक कलर की थी। ये मुझे मिला है टू हंड्रेड रुपीज़ का। और एक और मैं लेकर आई हूँ, ये वाला देखिए, ये ड्वार्फ वैरायटी है और इसका जो फ्लावर था ये कुछ ऑरेंज में वाइट एजेस डुअल कलर में मुझे मिला, दो कलर है इसमें, ये भी टू हंड्रेड रुपीज़ का दिया। हालांकि टोटल में, ओवरऑल टोटल में वो थोड़ा बहुत कंसेशन कर देते हैं, फिफ्टी रुपीज़, फिफ्टी या हंड्रेड रुपीज़, उससे ज़्यादा वो कंसेशन नहीं करते हैं उनका भी, तो मैं ज़्यादा फोर्स नहीं करती हूँ कि नहीं करना ही है। तो फ्रेंड्स और मैं लेकर आई हूँ, देखिए ये ये रेक्स बिगोनिया है और अभी देखिए ये बहुत ही इसकी स्थिति आप देख रहे हैं बहुत ही जर्जर है। और इस तरीके के पौधे जो हैं थोड़े से महंगे भी आते हैं। ये उसने मुझे थ्री हंड्रेड रुपीज़ में दिया है, तो मैंने कम कराकर, क्योंकि ये बहुत छोटा सा है तो इसने मुझे शायद वन फिफ्टी में दिया है ये वाला पौधा। और अभी इसकी पॉट, क्योंकि ये बहुत नमी है इसमें, बहुत ज़्यादा गीला है और इस तरीके की मिट्टी है आप देख रहे हैं, छूने से ही ऐसा लग रहा है इसमें बहुत सारा पानी है। तो ये मिट्टी जो है ये ख़राब कर देती है, पौधे को गला देती है, क्योंकि सकलेंट टाइप होते हैं बिगोनियाज। ये रेक्स बिगोनिया की एक वैरायटी है और दूसरा ये भी रेक्स बिगोनिया की ही एक वैरायटी है। और ये मुझे मिला थ्री हंड्रेड रुपीज़ का। ये ये तो वर्थ है, मुझे पता है कि रेक्स बिगोनियाज जो हैं ये सस्ते नहीं आते हैं। और इसमें ख़ास बात एक ये है कि ये वाला जो प्लांट है ये लगा हुआ है राइस हस्क में। ये देखिए ये राइस हस्क में, ये हमारे यहाँ नहीं मिलती, कोकोपीट और राइस हस्क के कॉम्बिनेशन में ये लगा हुआ है, तो इसमें पानी जो है वो इजीली ड्रेन आउट हो जाता है, बहुत ज़्यादा नमी भी नहीं है इसमें। और ये देखिए इस तरीके से पानी पूरा ड्रेन आउट हो जाता है। तो इसको रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसको ज़रूर देखूँगी। हालाँकि इसमें ये इसकी जो खासियत होती है, ये इनको पत्तियों के लिए लगाया जाता है। और ये जो है, इनमें फ्लावरिंग प्रोमिनेंट फ्लावर्स जो है वो प्रोमिनेंट नहीं होते, इनके लीव्स ही बस। और ये शेड लविंग प्लांट है, टोटली ये इंडोर रहने वाले प्लांट्स हैं। यदि इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट आती है आपके किसी रूम में तो ये बेस्ट चॉइस है। और जो फ्रेंड्स मैं एक नया पौधा लेकर आई हूँ, उससे भी मैं आपको मिलवाती हूँ। ये देखिए, अब हमने बहुत, मधुमालती का नाम तो हमने बहुत सुना है, लेकिन जब मैं ऐसे ही गुजर रही थी पास से तो मुझे इसके कुछ सफ़ेद फ्लावर्स दिखे। ये देखिए, इसमें एक कली आई है, तीन चार फ्लावर्स इसमें खिल चुके, ये और आ रही है। ये है फ्रेंड्स, काफ़ी सर्च करने के बाद में मुझे पता चला इसके आमतौर पर जानकारी भी नेट पर अवेलेबल नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये है मधुमालिनी और ये सिर्फ मानसून में खिलता है। मतलब ऐसा इसके बारे में बहुत थोड़ी सी जानकारी थी, उससे मुझे ये समझ में आया कि अप्रैल से लेकर सितंबर तक इसमें फ्लावरिंग होती है और फिर उसके बाद में इसमें सीड पॉड्स वगैरह बनते हैं। ये एक बेलदार पौधा और इसकी खुशबू जो है लाजवाब होती है। काफ़ी फूलों से वाह सफ़ेद रंग के फूल आते हैं इसमें, खुशबूदार फूल आते हैं। तो ये मुझे मिला है वन ट्वेंटी वो बोल रहा था, फिर उसने मुझे हंड्रेड में ये वाला पौधा दिया है। तो फ्रेंड्स, ये मेरी अभी की शॉपिंग थी और ये शॉपिंग जो है मेरी, मुझे काफ़ी मतलब अच्छा लगा क्योंकि मैं कलाथियाज़ वगैरह तो मैं इनको ये मरांटा बोलते हैं, लेकिन ये कलाथियाज़ जो है आमतौर पर मिलते ही नहीं है हमारे यहाँ नर्सरी में। तो जो सेलर हमारा वेस्ट बंगाल से आता है, जो पाँच छः महीने के लिए अपनी शॉप हमारे यहाँ लगाता है, वो ये सारे एक्सक्लूसिव चीज़ें प्लांट्स जो हैं वो रखता है। उसके Rates थोड़े से हाई होते हैं, लेकिन अब क्योंकि मैं रेगुलर कस्टमर हूँ, हर महीने दो महीने में उनके पास पहुँच जाती हूँ, तो थोड़ा बहुत कंसेशन वो मुझे दे देते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है मेरे ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। तो हम फिर मिलते हैं अगले नए टॉपिक के साथ में। Bye bye, thanks for watching, happy gardening.